हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल पर। आज की वीडियो NEET 2021 स्टूडेंट्स के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट रहने वाली है। तो गाइस, जो भी स्टूडेंट्स mbbs और BDS courses में एडमिशन लेना चाहते हैं, आज मैं आपको ये बताने वाली हूँ कि कितने मार्क्स तक एडमिशन मिल सकता है और आपको कौन सी काउंसलिंग के अंदर पार्टिसिपेट करना चाहिए। ठीक है, कितने मार्क्स तक के स्टूडेंट किस काउंसलिंग में पार्टिसिपेट कर सकते हैं। तो गाइज विद प्रूफ मैं आपको इस वीडियो में बताने वाली हूँ। इससे पहले यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा ताकि आपको अपनी लेटेस्ट अपडेट मिलती रहे। ठीक है, तो गाइज ये आप सभी को पता है NEET 2021 का जो रिजल्ट है, जो score card है वो जारी हो चुका है और nta ने एक Official notice जारी किया कि उनने दोबारा से score card जारी किए हैं। तो अब तक अगर आपने score card डाउनलोड नहीं किया है तो पहले अपना score card डाउनलोड कर लीजिएगा। दोबारा से ए, आपका score card डाउनलोड करना है आपको, क्योंकि चेंज हो चुका है। ठीक है, चेंज किस लिए, किस रीजन की वजह से हुआ है कि जो जिन स्टूडेंट्स के मार्क्स इक्वल थे उनका जो रैंक है वो भी इक्वल हो गया। तो रैंक इक्वल होने की वजह से काउंसलिंग में प्रॉब्लम होगी। तो एज क्राइटेरिया को वापस से रखा गया है NEET 2021 के अंदर और वापस से ऑल इंडिया रैंक जारी किया गया है। तो गाइज एक बार अपना score card दोबारा से डाउनलोड कर लीजिएगा, क्योंकि काउंसलिंग के अंदर जो दोबारा score card आया है उसी की आपको रिक्वायरमेंट होने वाली है। ठीक है, अब गाइस देखिए, मैं आपसे बताऊं NEET 2021 के मार्क्स उठाएंगे और NEET 2020 के मार्क्स उठाएंगे, स्टूडेंट्स के मार्क्स और ऑल इंडिया रैंक में जब आप कंपेयर करेंगे तो आपको पता चलेगा कि माइनर ही डिफरेंस है, ज़्यादा डिफरेंस नहीं है। उतने ही मार्क्स पर उतना ही रैंक थोड़ा बहुत चेंज के साथ ही स्टूडेंट्स को मिले हैं। तो 2021 और 2020 का जो रिजल्ट है अप्रोक्सीमेट आप बोल सकते हैं, थोड़ा बहुत डिफर है, अदरवाइज सेम ही है। तो गाइस जो रिजल्ट आपका जो काउंसलिंग टाइम पर आ, 2020 का आपको ये देखना है कि किस रैंक तक के स्टूडेंट कौन सी काउंसलिंग में कॉलेज उनको मिल गए थे उनकी पसंद के। ठीक है, क्योंकि उसी अकॉर्डिंग फिर आपको अप्लाई करना है। और गाइज ये भी मैं आपको क्लियर कर दूं कि जब अगर आप लास्ट राउंड तक रुकते हैं, अपने मार्क्स के अकॉर्डिंग ही आपको काउंसलिंग के अंदर पार्टिसिपेट करना है। ऐसा नहीं है कि आपके बहुत कम मार्क्स है और आप राउंड वन में पार्टिसिपेट कर रहे हो, नहीं, क्योंकि एक दो मौके ही मिलेंगे काउंसलिंग में पार्टिसिपेट करने के भी, तो ये मौका आपको गंवाना नहीं है। तो गाइज यदि आपके मार्क्स बहुत कम है तो आपको उन काउंसलिंग जो राउंड होते हैं उनके अकॉर्डिंग ही पार्टिसिपेट करना है। राउंड वन होगा, राउंड टू होगा, मॉपअप राउंड वन होगा, मॉपअप राउंड टू होगा, after that stray vacancy round होगा। और गाइज लास्ट तक का जो राउंड होता है उसके अंदर तो बहुत कम मार्क्स वाले स्टूडेंट्स का एडमिशन भी हो जाता है। ठीक है, तो अपने मार्क्स के अकॉर्डिंग ही आपको रोटेट होना है। मैं बार बार एक ही बात बोल रही हूँ आपको कि अपने मार्क्स के अकॉर्डिंग ही आपको काउंसलिंग के अंदर पार्टिसिपेट करना है, मौका बिल्कुल भी नहीं गंवाना है। तो गाइज मैं आपको बता दूं, ऑफिशियल डेटा मैं उठाती हूं कि जो 2020 का ऑफिशियल डेटा है कि कितने ऑल इंडिया रैंक तक स्टूडेंट ने किस राउंड के अंदर पार्टिसिपेट किया था, ताकि आप भी उसी के अकॉर्डिंग पार्टिसिपेट कर सके। तो देखिए, तो गाइज़ ये जो मैंने डेटा उठाया है ये आप लोगों के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट डेटा है। टोटल एडमिटेड mbbs और बीडीएस में दोनों कोर्सेज की बात कर रही हूँ। 2020 में किस काउंसलिंग में उनने पार्टिसिपेट किया कि उनका एडमिशन हो गया और किस टाइप के कॉलेज में एडमिशन हुआ है, ठीक है। तो जो भी आपका राउंड है, इस फाइल को, इस पीडीएफ फाइल को बहुत अच्छे से आपको देखना है, इसके अकॉर्डिंग ही आपको पार्टिसिपेट करना है। देखिए आपको कौन-कौन सी चीज़ें ध्यान रखनी है, आपको ऑल इंडिया रैंक ध्यान रखना है कि आपका क्या रैंक है, उस अकॉर्डिंग आपको देखना है, ठीक है। उसके बाद कौन सा कोर्स उनको अलॉट हुआ है, mbbs या बीडीएस, क्योंकि दोनों ही कोर्सेज की लिस्ट है, तो पहले mbbs ही मिलेंगे, उसके बाद बीडीएस मिलेंगे, ठीक है। तो ये mbbs course के लिए। उसके बाद आपको ये देखना है कि किस राउंड में उनको कॉलेज मिल गया है, कौन सा कॉलेज मिला है, ये लास्ट की बात है, ठीक है। तो दो तीन फील्ड आपको देखनी है, आपको देखना है ऑल इंडिया रैंक, उसके बाद आपको देखना है कि किस राउंड में उनका सिलेक्शन हुआ है और कौन सा कोर्स उनको मिला है। अगर आपको mbbs चाहिए तो आप mbbs फील्ड ही देखिए, अगर बीडीएस चाहिए तो बीडीएस ही देखिए। गाइस 2020 में ऐसा हुआ था कि काफ़ी सारे स्टूडेंट ऐसे रहे थे जिनको mbbs चाहिए था, लेकिन डर की वजह से उन्होंने बीडीएस ले लिया, उनको लगा कभी बीडीएस भी ना मिले और mbbs भी ना मिले, ऐसे ना रह जाए, ठीक है। लेकिन लास्ट राउंड तक काफ़ी कम मार्क्स वालों को भी mbbs मिला और गाइस गवर्नमेंट मिला है, अगर आप मॉपअप और स्ट्रे वैकेंसी राउंड तक वेट करते हैं तो। तो ये पूरी लिस्ट है, ये एक हज़ार अड़सठ पेजेस है, जो मैं पूरे पेजेस तो नहीं करवा पाऊँगी, ठीक है। तो आपको खुद से देखना है। आप देख सकते हैं यहाँ पर एम्स सीट इनको मिली है, कौन सा एम्स मिला है, किस जगह का एम्स मिला है वो यहाँ से देख सकते हैं, किस कैटेगरी से वो बिलोंग करते थे, आप जिस भी कैटेगरी से बिलोंग करते हो वो आपको देखना है। और गाइज ये उनका ऑल इंडिया रैंक और किस राउंड में उनका सिलेक्शन हो गया, तो देख सकते हैं आप राउंड वन में इन स्टूडेंट्स का सिलेक्शन हुआ है, बीच में राउंड टू भी आया है, ठीक है, जिनमें राउंड वन में जिन स्टूडेंट्स को अपनी पसंद का कॉलेज नहीं मिला वो राउंड टू में उनने वापस से पार्टिसिपेट किया और उनने अपनी पसंद का कॉलेज लिया है, ठीक है। तो स्टार्टिंग में जो स्टूडेंट्स की पसंद होती है वो एम्स ही होती है, आप सभी को पता है, ठीक है। जो फर्स्ट प्रायोरिटी जो स्टूडेंट्स देते हैं वो एम्स न्यू दिल्ली को देते हैं, आफ्टर दैट आपके भोपाल वगैरह जो एम्स की सीट होती है उनको प्रायोरिटी दी जाती है। तो गाइज आप देख सकते हैं कि कितना रैंक तक भी एम्स सीट मिली हुई है और mbbs course मिल रहा है। देखिए आप देख सकते हैं एक लाख पचानवे हज़ार सात सौ ग्यारह तक भी mbbs चल रहा है।
और एम्स चल रहा है। मेन चीज़ ये है कि एम्स चल रहा है, ठीक है। देखिए अब ये ऑल इंडिया सीट्स आपकी स्टार्ट हो गई है। तो गाइज अगर मैं लास्ट पेज तक लेके जाऊंगी आपको तो सात लाख रैंक तक स्टूडेंट्स का एडमिशन हुआ है, साढ़े सात लाख तक, ठीक है। तो आपको उसके अकॉर्डिंग पार्टिसिपेट करना है। फिर भी यदि आपको कोई डाउट होता है तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। वीडियो पसंद आती है तो लाइक एंड शेयर जरूर कीजिएगा और गाइज चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें ताकि आपको लेटेस्ट अपडेट मिलती रहे। जल्द ही मिलेंगे मिलेंगे न्यू अपडेट के साथ। ओके, थैंक यू गाइस।